भाजपा सरकार के रोजगार मेले के साथ साथ सरकार की रीती नीती पर कॉंग्रिस प्रदेश अध्यक्ष गोविन सिंग डोटासरा ने तीखा आमला बोला। उन्होंने कहा कि इन्होंने रोजगार मिला लगाया, वे ये तो बता दें कि कितनी भरती निकाली, कितनों को नौकरी दी और कितनों को भत्ता दिया ये नियुक्ती का ढोल बजा रहे हैं ये सभी कॉंग्रेस के शासनकाल में भरती निकली थी परिक्षय हुई और परिडाम भी आया कुछ लोगों की जोईनिंग नहीं हुई थी उन्हें पत्र दे कर ये लोग आज अपनी पीट थपता पा रहे हैं इन्हें पहले ही नियुक्ती दे देनी चाहिए थी लेकिन अधिकारी और नेताओं में सामन जस नहीं था इसलिए नहीं कर पाए कॉंग्रेस अध्यक्षी डोटासरा ने विधान सबा सत्र से पहले अपने तेवर साफ कर दिये उन्होंने कहा कि तीन से राजस्तान का बजट सत्र शुरू हो रहा है ये कैसा होगा इनका अब तक का कारेकाल बता रहा है अब तक ये योजना की जाच करेंगे नाम बदलेंगे कुछ को जेल भेजेंगे और दिल्ली में हाजरी लगाएंगे इसी में इनके छे मईने बीते हैं बदन दिलावर के बयान पर भी हम विदान सबा में सरकार को घेरेंगे तीन तारिक से हमारी राजस्तान की विदान सबा का बजट सत्र पहला बजट सत्र आ रहा है राजस्तान का बजट कैसा होगा ये इनके छे साथ मैंने के कारियकाल से पता चलता है कि ये किस तरीके की सोच के साथ में आगे बढ़ रहे हैं अब तक तो हमने ये योजना बंद करेंगे समिक्षा करेंगे जाच कराएंगे किसी को जेल भेजेंगे आपस के जगडे इस्तिपे का नाटक दिल्ली की इनकी हाजरी इसी में बुजर गया आज बुख्य मंत्री जी उस दिनों से अपनी खुद की पीट थपत पा रहे हैं तो जो दो चीजे इन्होंने इस दो पांच दिन में किये हैं जिस पे काचपी प्रदेश की जनता का पैसा जो राजस्वय से अरजित होता है उसको खर्च किया गया है एक तो उन्होंने बड़े-बड़े एड भी दिये और जुन-जुनों में कारिय करम भी किया कि हम इतनी लाथ लोगों को इतने करोड रुपे पैंसन के देंगे और हमने 15% की पैंसन की रासी बढ़ा दी मैं कहना चाता हूँ कि 1000 रुपे मिनिमम पैंसन होगी प्रतिवर्स 15% वो पैंसन धारियों को बढ़ाई जाएगी इसका कानून पारित हमारी कॉंग्रेस की सरकार के समय हमने किया था इन्होंने ने तो 10 पैसा बढ़ाया है इनका कोई योगदान नहीं है इनको देना ही पड़ेगा ये कानून है और जब कानून बन गया तो उसके बाद में उस बात के लिए वो रासी रिलीज इनके फाइन जनता को परमित करने का काम कर रहे हैं दूसरा ये रोजगार मेला आज लगा रहे हैं मैं पूछना चाहता हूँ मानिये मुख्य मंदरी जी आप कम से कम ये तो बता दीजिए आपको नहीं पता तो आप अधिखारियों को पूछ के पता दीजिए कि आपने 6-7 मैने में दिस किसमबर के बाद में जून तक आपने कितनी बर्तिया निकाली कितने बच्चों को नोकरी दी बच्चों को जो बिरुजगारी बता का कानून आज भी जो हमारा बनाया है वो कानून लागू है वो योजना लागू है उसमें कितने बच्चों को आपने बिरुजगारी बता यह जो 7 आजार न्यूक्तियां वह हैं जिनकी पक्रिक्षाइग हमारे समय में हुई, रिजल्ट कॉंगरेस के समय में आया और उनकी न्यूक्तियां भी होगी लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जिनकी डिगरियों की जांच हो रही थी या अन्य कई कारण थे जिसकी वज़े से वो उस टाइम उनको नोकरी नहीं दे पाए या कोर्ट कैसे थे जिसकी वज़े से वो नहीं दे पाए वो कुछ लोग हैं जिनको ये अपनी उपलब दी और अपने दुआरा सरकारी नोकरी देना बता करके ढोल प्रियोग साला साई की बात हो चाहे पुस्तकाले ग्रेट की बात हो ये सारी विग्यप्तियों के मैं आपको दे दूँगा, कल भी मैंने प्रेशनोर जारी किया था, 2022 में ये विग्यप्ति निकली है, 22 में या 23 में इनकी परिक्षाई ही हो गई, इनका रिजल्ट हो गया, और इनको सब को लोकरी देने के योग्ये बना दिया, लोकरी डे भी दे था, इनके जो अधिकारी ब्यूरोक्रेट्स है और जो नेता, अभी नेता जो भी इनके हैं, उनमें किसी में कोई सामझे से नहीं था, किसी में वीजन नहीं था, कि बच्छे रोजाना कह रहे हैं, नोकरी दे दो, हमारा अपोइंटमेंट लेटर जारी करना है, वो लेटर पत्तर का ये नोटंग ही कर रहे हैं, लेकर के इसलिए ये रोजगार मेला पूरी तरीके से फैल है, रोजगार मेला को छोड़ी आप, आप रोजगार दे ही नहीं सकते हैं, बिरोजगारी पत्ते का प्रावदान है कानून में, और पचास क्रोन रुपे आज भी बकाया आप एक रुपे नहीं दे रहे हो, छह जार आपको देना था, दो जार की बात कर रहे हो, लेकिन दे एक रुपे भी नहीं रहे हो, ये आपके सम्मान निति की बात कर रहे हो, गेंप के उपर आपको तीन सो रुपे बोनस देना था, आप डेड़ सो रुपे देकर के इती सि कर रहे हो आप ही की गोशना है हमारी गोशना नहीं है विवेका नंद स्कूलों के जिनकी आप कह रहे हो कि हम प्री प्राइमरी चालू कर रहे हैं ये पूरा का पूरा पैसा जिस समय वसुंद्राजी के सरकार थी तब ये खेंदर सरकार में निर्देश दिये थे हमारे समय में पात साल में हमने पूरे के पूरे स्कूलों में सब में प्री प्राइमरी का और ये भवन निर्मान सिविल वर्क और बाकी का इंफ्रास्टेक्टर जो संसाजन चाहिए वो प्लब कराए अब इनको खोलना ही है ये महरवानी नहीं कर रहे हैं इनके समय में 10 पैसा भी अगर भग्वान प्रोचे छोड़ दिया और यह कर दिया यह तो बंद हो टो उनकी कोई महरवानी नहीं है राजयव गांदी जो स्कोलर सुश не मैप्ल typ ठो recording वरना तो जो विज ëश में जाने वाला बच्चा है उसको वहांपर जो selection हो गया वो एक मैने का gray spirit देती है उनिस्टी अगर वो एक मैने में फीज नहीं देता है तो उसका या तो निर्ष्ट हो जाता है या उसके घर से बढ़ना पड़ता है या अभी तक भी उस योजना का नाम बदला लेकिन वो पैसा जारी नहीं किया और उसका जून लास्ट डेट कर दी तो जिन बच्चों का मार्च अप्रेल में selection हो गया उनको एक मैने का जो फीज जमा कराने का या या उनिस्टी चुनने का जो उनको अधिकार दिया था वो तो सब चीजे खतम हो गई या तो उन्होंने अपना घर से पैसा जमा करा दिया और या फिर वो निरस्ट हो गया उनका जिसके बाब पैसा नहीं था तो इस योजना को भी उन्होंने मारने का काम कर दिया इसलिए नहीं वो शिक्षा के क्षेतर में काम कर रहें बच्छों का बहुशे बरबाद हो गया रोजाना सड़क के उपर डिस्को डांस करते थे आज कहा गए वो सारे के सारे नेता आज नेट में सीवियाई जांज जब केंदर ने दे दी तो बच्छ क्या गया एंट ये पुरी तरी के से फैल है उसको परकास कर दिया हां रीट के स आज ये एसाइटी गठित करके ये रायता पहला रहे हैं ये सडियंत रच रहे हैं कि हम परसेप्शन बनाते रहे हैं कोई सरकार कॉंग्रेस के समय ठीक नहीं वा और इसलिए हमको नोक्रियां देनी नहीं पड़े बच आप कीजिए जाचे हैं हमें किसी को कोई अतराज नह हैं गलत आदमी हैं अपरादी हैं जो पेपर लिग करते हैं सरगना हैं वो छोटा हो बड़ा हो सब को जेल में डालिये लेकिन बाज साब इनको दीजिए नोक्रियां दो दीजिए इन बच्चों को आब बता जीजिए साब साथ मैने में साथ नोक्रिय इनकी निकाल करके इन कि राज येपाल की अविवासन पर कर लो चर्चा है क्या ये कोई तरीका होता है इससे बड़ा देश के सामने आज के तारिक में कोई मुद्दा नहीं है और हमारे नेता प्रतिपक्षाद रहनी है राहूल गांदी जी ने और खड़के साहब ने जिस प्रकार से कल स्टेंट हम सब पूरे देश के लोग युवा और सभी पार्टियों के लोग इंडिया गटबंदन के लोग और आम जंता उनके उस कदम के साथ में हैं कि आप चर्चा क्यों नहीं करा रहे हो डर क्यों नहीं हो आपने कोई गोठाला किया है किसी नहीं किया है तो सामने आ जाएगा ब क्या हाथ में रहता है तो उसको भी देखना चाहिए अब इन ये तो लड़ने में नहीं फुरसत मिल रही है इनको दिलावर जी और किरोडी जी फैंक रहे हैं वो उस पे ट्रांसफर का ओर्डर फैंक रहा है वो उसके उपर फैंक रहा है क्या तमासा लगा रखा किस प्रकार क गठिया मान सकता कि बासा जो मैं कहता हूँ कि यह अपने आपको RSS का सच्चा सिपाई बताते हैं तो क्या RSS ने मदन दिलावर जी यह सिखाया था आपको कि आप ओची मान सकता कि साथ में किसी को गाली देो किसी के माबाप का को चैलेंज गरोगी तेरा बाप कुन था हम DNA ने टेस्ट कराएंगे आज आदिवासी कितना परिशान हम सब लोग पूरे प्रदेश और देश के लोग हर उस बयान की दिलावर जी के बयान की कड़ी मिंदा भी करते हैं और हम राजस्तान की विधान सबा में उनको बता देंगे कि आपकी ये जो सोच है मैं समझता हूँ कि क्या RSS की यही सोच है दिलावर जी की सोच RSS मना क्यों नहीं कर रहा है फर्दे के पीचे घूब गोट़ा ले कर रहा है तो फिर यहां आकर के जब जनता उद्देलित है देश के लोग उद्देलित हैं और इतना गलत मैं दिया उसके बावजूद एक विजेवी का नेता ब बिगडे और हर कौम को टार्गेट करके उसके उपर इस प्रकार के ओचे और संकिन मांस्तिकता के बयान देखर के उनको अपमानित किया जाए मैं समझता हूं कि इसके लिए भी हम राजस्तान की विदान सभाव के लिए भी तयार हैं इस प्रदेश का कि ऐसे लोग आज सत्ता में बैटे हैं जिनको यही पता नहीं है कि हमको करना क्या है और हमारी लाइन ओप लेंथ क्या है जो बोलर होता है ना वो कदम गिन करके फिर बोल ऐसे फैंकता है को सो में से एक आतरी बाउंस हो जाए इनकी तो सारी बाउंस हो रही है यतनी फैंकने उतनी बाउंस हो रही ह तो इनके समझ भी नहीं आ रहा है, यह करेंगे क्या